भारत की जाबाज पाइलट जोया अगरवाल को आज देश का बच्चा बच्चा पहचानता है इस महिला पाइलट ने हिंदुस्तान का नाम रोशन कर बुलंदियों को चुआ जहां तिरंगे की शान को और गर्व महसूस हुआ है फिलाल देश की बेटी को सयूक्त रास्ट में महिला प्रवक्ता के बद पर न्यूक्त किया गया है जो अपने आप में ही बड़ी उपलब्धी है एक भारतिये महिला होने के नाते पाइलट जोया अगरवाल आज लाखो करोरो युवाउं की प्रेना बन चुकी है जेनरेशन इक्वालिटी के अंतरगत सयूक्त रास्ट में महिला प्रवक्ता के रूप में एयर इंडिया की महिला पाइलेट जोया अगरवाल ने एक और इतिहास रच कर भारत को फिर से गरवानवीत किया है आज पूरा भारत वर्ष अपनी देश की इस बेटी पर गर महसूस कर रहा है अपनी इस नई जिमिदारी को लेकर कैप्टन जोया बेहद उत्साहित है उन्होंने इस पर कहा कि सयुक्त रास्ट महिला जैसे मंच पर देश और एयर इंडिया के ध्वजा वाहक का प्रतिनिद्व करना उनके लिए बड़ी उपलब थी है भरत का नाम होने से वो वहत सम्मानित महसूस कर रही है वही देश के लिए मिशाल बेश कर चुकी जोया ने आगे ये भी कहा कि मैंने सपना देखना तब शुरू किया था जब मैं 8 साल की थी मैं सितारों को छूना चाहती थी मैं हर लड़की और महिला से कहना चाहती हूँ कि अपने आजपास के महल की परवा किये बिना कृपया सपने देखे और अपने सारी महनत उसे पूरा करने में समर्पित कर दे हार ना माने यहां पाइलेट कहती है कि भारत सरकार और एयर इंडिया को मेरा धन्यवाद मैं सरकार की आभारी हूँ जिनकी वज़े से इस वर्दी में देश सेवा करने का अफसर मिला साथ ही एयर इंडिया ने यहां तक पहुंचने के लिए मुझे इजाज़त दी उसके लिए भी शु जनवरी 2021 में कप्तान ने एक एतिहासी गुडान भड़ी थी जिसकी प्रसंचा पूरे विश्व में हुआ सोशल मीडिया में जोया की कारणामे पर खुब वहावा ही हुई थी इस काबिल पाइलट ने एर इंडिया की महिला सदस्तों के साथ अपने भारत के लिए सबसे लंबी नोन स्टॉप कॉमर्शिल फ्लाइट रुणाने का बेहतरी निती हास रचा था जोया ने सैन फ्रांसिस्को से बैंगलूरू की इस दूरी को बिना कहीं रुके पूरा किया था जो अपने आप में एक रिकॉर्ड बन कर साबित हुआ इस हैरत अंगीज कमाल के बाद इस महिला शक्ती की पहचान पूरी दुन्या में फैल गई हर तरफ सिर्फ इनकी ही चर्चा होती रही यहां आपकी जानकारी के लिए बता दे की पाइलेट जोया अगरवाल अभी भी सैन फ्रांसिस्को से बैंगलूरू की फ्लाइट की कमान संभाल रखी है फिलाल एर इंडिया की पाइलेट कैप्टन जोया अगरवाल सैयूक तरास्ट में महिला प्रवक्ता का कारभार संभालने की तैयारियों में है जहां पाइलेट देश के नाम और भी उपलब्दिया साबित कर सके वहीं आज पूरा भारत वर्ष देश की इस बेटी के जोश को सलाम करता है आपको हमारी ये पूरी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले और देखते रहे एत्से न्यूस धन्यवाद